कश्मीर का नाम जहन में आते ही खूबसूरत वादियाँ, राजनीतिक उथल-पुथल और सैन्य संघर्ष ध्यान में आ जाते हैं। कश्मीर का इतिहास इससे ज़्यादा खास अलग नहीं रहा। सदियों से कश्मीर सामाजिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक संघर्षों में डूबता और उतरता रहा है। कश्मीरी इतिहास में ये संघर्ष मौर्यों, कुषाणों, बौद्धों, शैव राजाओं और सूफी आगमन के बाद तक होते रहे। कश्मीर के हालात आज भी सामान्य नहीं हो पाए हैं, फिर भी कश्मीर ने अपनी जिजीविषा न आज छोड़ी है न तब छोड़ी थी। और इन सब की गवाही वहाँ की भाषाएं, लिपियाँ और उनका समृद्ध विस्तृत साहित्य देता है। शुरुआती समय से लेकर तेरहवीं सदी के साहित्यकार विस्तार और ब्राह्मणवादी पाखंड निहित चिंतन पर पुरुषों का एकाधिकार था। चौदहवीं सदी में पहली बार साहित्यिक क्षेत्र में स्त्री हस्तक्षेप lalded यानी हिंदुओं की lalleshwari और मुसलमानों की अल अरीफा से किया जाता है। नमस्कार है आप सभी को और बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने इस चैनल पे। lalleshwari devi के जन्म के विषय में अभी तक वैसे कोई स्पष्ट राय नहीं है, लेकिन इतिहासकारों के हिसाब से इनका जन्म तेरह सौ सत्रह से तेरह सौ बीस ईस्वी के बीच में हुआ है। इनके जन्म स्थान को लेकर भी दो मत हैं। पहला पामपोर के करीब सिमपोर और दूसरा श्रीनगर से कुछ दूरी पर स्थित पांद्रेठन। lalleshwari devi का जन्म एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उन दिनों लड़कियों की शादी छोटी उम्र में ही कर दी जाती थी और lalded के साथ भी यही हुआ। मात्र बारह वर्ष की आयु में ही lalleshwari devi का विवाह एक अधेड़ व्यक्ति निक भट्ट के साथ कर दिया गया। कश्मीरी परंपरा के अनुसार शादी के बाद उनका नाम बदलकर पद्मावती कर दिया गया था। बहुत छोटी उम्र में शादी होने के कारण lalded का पारिवारिक जीवन सुखद नहीं रहा। पति और अन्य सदस्यों की तरफ से उन पर बहुत ज़्यादा अत्याचार हुए। lalleshwari devi के ऊपर पति और उनके परिवार द्वारा अत्याचार किए जाने की मुख्य वजह वहाँ के विद्वानों के मुताबिक lalleshwari devi का दाम्पत्य संबंधों में रुचि न लेना था और इसके पीछे उनका अत्यधिक मात्रा में धार्मिक रुझान भी बताया जाता है। यही कारण था कि lalleshwari devi को कोई भी उपाय नहीं सूझा था और उन्होंने महज तेईस वर्ष की उम्र में घर छोड़ने और सन्यासीन हो जाने का निर्णय ले लिया। उनका यह निर्णय केवल ईश्वरीय अनुभूति या धार्मिक संबंध में नहीं देखा जाना चाहिए। असल में यह विवाह पारंपरिक संस्थाओं के खिलाफ और चौदहवीं सदी में एक महिला का सशक्त विद्रोह था। पति का घर छोड़ने के बाद lalleshwari ने वह नाम भी त्याग दिया जो उन्हें पारंपरिक रूप से दिया गया था। lalleshwari devi जब सन्यासीन होती हैं तो वे निर्वस्त्र होकर सड़कों पर घूमने लगती हैं। शायद यह बंधनों के खिलाफ उनका विरोध रहा होगा। उन्होंने सीधा श्रीकंठ को अपना गुरु बनाकर शैव दर्शन की दीक्षा ली।
दीक्षा के बाद उनका वैचारिक उत्थान हुआ और उन्हें एक चमत्कारी व्यक्ति के रूप में देखा जाने लगा। लोग उनके दर्शन के लिए आने लगे। कश्मीर के शुरुआती समय में साहित्य पर पुरुषों का अधिकार रहा है। समाज में जो स्थान पुरुष का था, भाषा में संस्कृत उसकी अधिकारी थी। पतंजलि से लेकर वल्लभदेव, मम्मट और कल्हण तक साहित्यिक क्षेत्र पुरुषों और कुलीन दर्जा प्राप्त संस्कृत से अटा पड़ा था। नौवीं शताब्दी तक कश्मीरी जनभाषा के रूप में अस्तित्व में आ चुकी थी, लेकिन तत्कालीन धर्म केंद्रित ब्राह्मणवादी समाज में लोक भाषा में लिखा साहित्य साहित्य नहीं माना जाता था। lalleshwari devi ने कश्मीर में अपना वाख लिखकर इस ढांचे को तोड़ दिया। उनकी कविताएं वाख कही जाती थी और आम लोगों की भाषा में होने के कारण उन्हें इतनी प्रसिद्धि मिली कि उनके वाख कश्मीरी जनजीवन में हिंदुओं और मुसलमानों दोनों में ही गाए जाने लगे। lalleshwari devi भगवान शिव की परम भक्त थी। उनकी कविताएं धार्मिक सीमाओं से परे जाकर लोगों को प्रभावित करने लगी। उनकी कविताओं में आम जन की बातें होती थी। सामाजिक मसलों को ध्यान में रखते हुए वो कविताएं लिखने लगी। उन्होंने मूर्ति पूजा का खंडन किया था। उनके दर्शन में एक ईश्वर की अवधारणा देखने को मिलती थी। वे कहती थी, व्यक्ति को भौतिक आवरण में न उलझकर आंतरिक अनुभूतियों को महसूस करना चाहिए। lalleshwari devi निसंदेह कश्मीरी इतिहास की सबसे महत्वपूर्ण कवित्री हैं, जिन्होंने उस दौर में पितृसत्तात्मक समाज में अपने लिए स्थान बनाया, रूढ़ियों को तोड़ा और धार्मिक मतभेदों को कम किया। वे अनेक सूफी संतों के लिए प्रेरणा रही। सूफी संत नूर उद्दीन उनसे बहुत प्रभावित थे। लेखक रंजीत होसकोटे के अनुसार लगभग 700 सालों तक lalded की कविताएं और कथाएं कश्मीर में हिंदुओं और मुसलमानों के बीच गाई जाती रही हैं। निश्चित ही वे कश्मीरी इतिहास की सबसे बेहतरीन धार्मिक, साहित्यिक और नेतृत्व करने वाली महिला थी। उन्होंने समाज में ब्राह्मणों का वर्चस्व खत्म कर मूर्ति पूजा जैसे आडंबरों पर प्रहार किया। उनकी कविताओं में महिलाओं और सामाजिक विकृतियों का गहरा परिचय मिलता है। sant lalleshwari devi के विषय में कहा जाता है कि वे भगवत भजन में इतनी ज़्यादा लीन हो जाती थी कि लोक लज्जा का भी उन्हें ख्याल नहीं रहता था। मीरा के समान मतवाली होकर वे भजन करती हुई सड़क से गुजरती तो लोग उनका उपहास उड़ाते। एक बार वे भजन करती हुई मंदिर जा रही थी कि बच्चे उनके पीछे पड़ गए और उन्हें चिढ़ाने लगे। इस पर एक वस्त्र व्यापारी ने उन्हें डांटा और भगा दिया। वे बच्चे जब वहां से भाग गए तो व्यापारी विजयी मुस्कान से लल्लेश्वरी की ओर देखने लगा। व्यापारी के चेहरे के हाव भाव बता रहे थे कि उसने जैसे संत की बहुत बड़ी सेवा की है। lalleshwari devi ने व्यापारी की ओर आशीर्वाद देने की मुद्रा में हाथ उठाया।
उसने समझा कि संत प्रसन्न है। वह संत के पास गया और उनकी वंदना करने लगा। lalleshwari devi ने व्यापारी से एक कपड़ा मांगा और उसके दो बराबर बराबर टुकड़े करने के लिए कहा। व्यापारी द्वारा वैसा करने पर उन टुकड़ों को अपने दोनों कंधों पर डालकर वे आगे बढ़ने लगी। चलते हुए रास्ते में जब भी कोई lalleshwari devi का अभिवादन करता या उनकी हंसी उड़ाता तो वे उन टुकड़ों में एक एक गांठ बांधने लगती। मंदिर से लौटने पर उन्होंने वे टुकड़े व्यापारी को वापस करते हुए उनका वजन करने को कहा। वजन करने पर उनका वजन बराबर बराबर मिला। तब lalleshwari devi बोलती हैं, प्रशंसा या निंदा का हमें बिल्कुल ख्याल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे से संतुलित करती रहती हैं। इसलिए हमें सबको समान दृष्टि से देखना चाहिए और समान भाव से ग्रहण करना चाहिए, चाहे वो अपमान हो या सम्मान हो। संत लल्लेश्वरी अपने लल, लला, ललारिफा, लल देवी आदि नामों से विख्यात हैं। संत lalleshwari devi को कश्मीरी साहित्य में वही स्थान प्राप्त है जो हमारे हिंदी में कबीर जी को प्राप्त है। इतनी महान विदुषी होते हुए भी दुख की बात यह है कि ऐसी प्रातवंध्या एवं महानतम आध्यात्मिक विभूति yogini lalded का कोई भी दर्शनीय स्मारक, समाधि, संग्रहालय या मंदिर कश्मीर में नहीं मिलता। शायद वे इन सब बातों से ऊपर रही होंगी। वे दरअसल ईश्वर परम विभू की प्रतिनिधि बनकर आई थी और उनके फरमान को जन जन में प्रचारित कर उसी में चुपचाप मिल गई। सन तेरह सौ बानवे में इस महान बहादुर सशक्त महिला की मृत्यु हो गई। उनकी स्मृतियां कश्मीरी जुबान आज तक सहेजे हुए है। हालांकि बाद में धार्मिक कट्टरता बढ़ी और lalded की बनाई गई हिंदू मुस्लिम सहजता खत्म होती चली गई, लेकिन अभी भी लोगों के जहन में चौदहवीं सदी की यह कवित्री सामाजिक परिस्थितियों को उधेड़ती अपनी वाक सहित साहित्यिक ग्रंथों और कश्मीरी जनमानस के मस्तिष्क पटल पर बसी हुई हैं। संत lalleshwari devi के सुप्रसिद्ध काव्य जनमानस में आज भी प्रचलित हैं, जैसे प्रेम की ओखली में हृदय कूटा, प्रकृति पवित्र की पवन से, जलाई भुनी स्वयं चूसी, शंकर पाया उसी से। इसके अलावा हम ही थे हम ही होंगे, हम ही ने चिरकाल से दौर किए, सूर्योदय और अस्त का कभी अंत नहीं होगा, शिव की उपासना कभी समाप्त नहीं होगी। संत lalleshwari devi के इतने सुंदर काव्य आज भी जन जन के मानस पटल पर छाए हुए हैं। इन काव्यों में हम स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि संत lalleshwari devi भगवान शिव की कितनी बड़ी भक्त रही होंगी। संत lalleshwari devi ने मान प्रतिष्ठा की सारी मर्यादाओं को तिलांजलि देकर सतचिंतन में निरत एक रमती डोलती योगिनी के रूप में जीवन बिताया।
भीतर की अंतरी चाल से अस्तित्व के ऊंचे मुकाम पार किए, सत्य के प्रदेशों को दूर तक जाना। sant lalleshwari devi की कविताओं में अस्तित्व के सत्य की खोजी एक स्त्री का संघर्ष, लोक शिक्षण की भूमिका और अस्तित्व के पूरे सत्य की ऊंचाई स्पष्ट रूप से देखी जा सकती है। चौदहवीं शताब्दी में लल के द्वारा कही हुई यह कविताएं आज भी आधुनिक समाज के लिए एक जीवंत रूप में बह रही हैं। sant lalleshwari devi ने इतने गहरे शब्द कहे हैं कि यदि किसी को उन शब्दों की गहराई समझ में आ गई तो वह इंसान समझो तर गया। उन्होंने कहा, जीवन मरण के लौकिक बंधनों से ऊपर उठकर मेरे लिए जन्म मरण एक समान, न मरेगा कोई मेरे लिए और न ही मैं मरूंगी किसी के लिए। ऐसी परम योगिनी को मेरा शत शत नमन, शत शत प्रणाम।